तो यहाँ पर आप देखेंगे कि जब आपको ये thermostat चेक करने हैं तो आप इस तरीके से इनको अलग निकाल लीजिए अपने geyser से, और बिल्कुल इसको आप इन तारों को भी आप हटा सकते हैं या फिर आप दूसरी साइड से हटा करके यहाँ पर जॉइंट कर सकते हैं। इसके लिए आपको जो आवश्यकता पड़ने वाली है वो पड़ेगी आपको एक सीरीज़ की। सीरीज़ बनाना बहुत ही आसान है, अभी मैं आपको दिखा दूंगा। अगर आपके पास पहले से सीरीज़ में कोई बोर्ड बना हुआ है तो आप वहाँ से इसको चेक कर सकते हैं, अदरवाइज़ यहाँ पर सीरीज़ के बारे में मैं आपको बता दूंगा। जैसा कि आप देख रहे हैं कि यहाँ पर मैंने एक बल्ब ले लिया है और बल्ब लेने के बाद यहाँ पर आप देख रहे होंगे तो डायरेक्टली आप जो बल्ब इस्तेमाल करते हैं, चालू करते हैं उसको आपने देखा होगा कि आपके पास ये दो तार रहते हैं, ये इस तरीके से। अब आपको सीरीज़ बनाने के लिए क्या काम करना है कि इसमें से कोई भी एक तार जो भी आप चाहें इसमें से एक तार कट कर लीजिए। ये यहाँ पर एक तार मैंने कट कर दिया है। अब आपको क्या करना है कि जो thermostat की जो यहाँ पर वायर लगी हुई थी, यहाँ पर ये इस तरीके से ये लगा लें जो भी सीरीज़ में था। आप इस तरीके से इसको लगा लेंगे आप। ये इस तरीके से मैंने वायर्स यहाँ पे अटैच कर दी हैं एक बार काट के। अब आपको एक बार फिर से दिखा देता हूँ। यहाँ पर आप मेन लाइन में लगाएंगे इसको, जिस तरीके से आप बोर्ड में लगाते हैं। अब देखिए यहाँ पर ये दो तार हैं, एक तार बीच में से कट के ये लग गया है और उसके बाद ये देखिए आगे ये हमारे बल्ब तक पहुँच गए हैं। तो ये इस तरीके से सीरीज़ में काम करने लगेगा। अब यहाँ पर आप देख रहे होंगे ये मेन लाइन के तार हैं और यहाँ पर ये पावर बोर्ड है। मैंने यहाँ पर पावर बोर्ड में इनको लगा दिया है और ये देखिए इस तरीके से यहाँ पर आप देख रहे होंगे तो ये बल्ब अभी चालू हो रहा है इस तरीके से। और यहाँ पर अगर ये चालू नहीं हो रहा तो एक बार आप इसको प्रेस करके देख लीजिए, यहाँ से ये रीसेट हो जाता है। और अगर geyser भी आपने ये लगा दिया उसके बाद ना चले तो आप रीसेट का बटन इसको प्रेस करिए। अब यहाँ पर हम देखेंगे कि किस तरीके से यहाँ पर टेम्परेचर बढ़ेगा और ये बल्ब बंद हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पर मैंने ये चालू कर लिया है। साथ में ये ध्यान रखें कि आप जब भी इसको पकड़ें तो ये आप हमेशा इसको प्लास्टिक से पकड़ें और तार आप अब यहाँ पर देखेंगे कि काफ़ी गर्म करने के बाद भी यहाँ पर ये बंद नहीं हुआ है, इसका मतलब ये काम नहीं कर रहा है। अब यहाँ पर आप देखेंगे तो यहाँ पर मैंने ये दूसरा thermostat लगा दिया है इसी तरीके से सीरीज़ में। अब मैं इसको चालू कर देता हूँ। ये मैंने चालू कर दिया है। अब देखिए इसको थोड़ा गर्म करने की कोशिश करेंगे। देखिए जैसे जैसे ये गर्म होगा ये थोड़ी देर में जो बल्ब है हमारा ये बंद हो जाएगा, क्योंकि ये देखिए ये सीरीज़ में है, ये बंद हो गया है। जैसे ही ये ठंडा होगा दोबारा से यहाँ पर जो बल्ब है वो चालू हो जाएगा। इसमें कुछ ये देखिए ठंडा हो गया है। अब मैं इसको दोबारा जैसे ही इसको आग दिखाऊंगा। ये देखिए जैसे पानी गर्म होगा ये इस तरीके से काम करता है। अब जैसे ये ठंडा होगा बल्ब फिर से चालू हो जाएगा। तो ये तरीका है आपका जो ये थर्मोस्टेट है इसको चेक करने का, अच्छे से देख लीजिए। और जो आपको जॉइंट दिखाई दे रहे हैं ये मैंने लगा लिया है, आप बिना जॉइंट के काम करें क्योंकि हो सकता है कि आपको करंट भी लग सकता है, तो इन जॉइंट्स का आप ध्यान रखेंगे इस तरीके से। अब देखिए ठंडा हो गया है और दोबारा ऑन हो गया है। अब देखिए इसको दोबारा मैं गर्म करने के लिए गैस पे रख देता हूँ। ये देखिए जैसे ही पानी गर्म होगा ये बंद हो जाएगा।